हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई चैनल तो फ्रेंड्स आज मैं आपको बताऊंगी कि उशा फुड प्रोसेसर की मदद से आप अनारक जूस सही तरीके से कैसे निकाल सकते हैं तो आप इस वीडियो को ध्यान से सुनिए और देखिए भी क्योंकि मैं कुछ इसमें तो यहां पे मिक्सर ले लिया है मैंने तो सबसे पहले उपर का कवर हटा लेंगे और यह जो ब्लेंडर है इसे हमें बीच में प्लेस कर देना है और उपर का लॉक कर देना है धकन लगा के और साथी साथ सेफटी कवर को भी लॉक कर देना है अगर आप इसे नहीं लगाएं है और इसी का हम जूस निकालेंगे तो यहां पर हमें एकी बार में सारे नहीं डालने हैं थोड़े-थोड़े जूस निकल रहा है यहां पर हम धीरे धीरे डालते रहेंगे तो यहां पर मैं दो तिन स्लॉट में डाल रहे हूं तो यह लाश्ट है तो देखें यहां पर पूरा दाने डाल लें तो इसके बाद इस स्पीड आपको एकदम हाई पे करके एक मिनट तक चलाना है क्योंकि जो अंदर का ब्लेंडर है वो जितना तेजी से घुमेगा उतना ही अच्छे से जूस निकलेगा मैंने सारा डाल दिया है मैं एक मिनट तक बहुती स्पीड में से चला रहे हूं और अब मैंने इसे स्टॉप कर दिया है तो चलिए मैं निकाल के दिखाती हूँ अभी आगे भी हमें कुछ करना है वह भी आप अभी देखनए रहे हैं सब् python करा टेदा मुझे हुआ के साथ मिला है उसी से मैं सार दानों को फिर से हटा ले रहे हूं। क्योंकि ये चिपक गए होते हैं dessasएं मैं बहुत सब्सक्राव में रहें है इसा और उसी प्लेट प्लेस करेंगे और फिर से ढखकन लगा पिर से इसे थोड़ा-थोड़ा डाल के हम जूस निकालेंगे अनार के दाने एक बार में जूस नहीं निकलता है हमें यह प्रोसेस दो से तीन बार करना है तो यह सेकिंड टाइम मैं दानों को धीरे-धीरे डाल रही हूं ये देखिए, दूसरी बार में डालने पे भी जो जूस है वो निकल रहा है इस तरीके से अनार के दाने का जूस निकालने से बहुत अच्छे से सारा जूस निकल जाता है मैं भी आपको रिजर्ट दिखाती हूँ तो धेखिए, यहां पे मैंने दूसरी टाइम सारे दाने डाल दिये है स्पीड मैंने फिर से हाई पे कर दिया है और अब स्टॉप करके देख लेते हैं तो चलिए ओपन गर के दिखा देती हूँ तो देखिए आपको कलर देखने में ही फर्क पता चल रहा होगा तो अब मैं इसको फिर से आपको निकाल के दिखाती हूँ अगर आपको लग रहा है कि दानों में अभी भी थोड़ा बहुत रस है तो आप एक राउंड और कर सकते हैं अगर आप तीन बार राउंड करेंगे तो दानों में से रस बहुत अच्छे से निकल जाएगा तो मैंने अभी सेकंड ही राउंड कंप्लीट किया है और सेकंड राउंड के बाद क्या रिजल्ट आया है वो आप यहाँ पे देख सकते हैं तो देखिए मुझे लग रहा है कि दानों में से सारे रस अच्छे से निकल गया है अब मुझे इसको दुबारा से ब्लेंड करने की ज़रूरत नहीं है तो देखिए यहाँ पे कलर की वज़े से लग रहा हूँ कि इसमें रस है बट ऐसे कलर के हिसाब से नहीं देखना है मैं आपको नजदीक से दिखा रही हूँ पूरा अच्छे से रस निकल गया है लेकिन अगर आप चाहते हैं तो फिर से आप एक बढर कर सकते हैं तो देखिए अब मैं आपको निकाल के दिखाते हूँ कि कितना 3 अनार में में कितना जूस निकला है तो आप देख सकते हैं तो कलर भी कितना अच्छा आया है कितना गाढ़ा है कुछ भी आड नहीं मैंने यूस पानी भी निया है कुछ भी एड नहीं है और कलर देखे कितना धारक है तो यहां पे एक गिलाज जूस तीन अनार से निकला है तो पी जी ए इंजॉय करिए वीडियो पसंद आया है तो लाइक भी जरूर करें और ऐसी उशा फूट प्रोसेसर के और भी वीडियो के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए तो मिलती हूँ फिर नेक्स्ट वीडियो में तब तक लिए टेक केर और बाए